तो आज की वीडियों हम बात करने वाल है टीट फॉर टैट एक अच्छे खासे लेसंग के बारे में तो लेसंग शुरू करने से पहले जाईए पिसला वीडियो देख लिजिए तो चले शुरू करते हैं At once upon time a camel and a jackal lived by a river near the water edge and one of the other side of the river there was a village and fields and farms बवत समय पेले एक नदी के किनारे एक उठ और और एक लघ रहती थी उस नदी की किनारे और एक विलेज भी था मतलब एक गाव था उस गाव में वोट सारी खेती बाडी भी चलती है थी जैकल वाज वेरी क्लेवर, ही ट्राइट ट्रीक ऑन इस फ्रेंड गामल, हो वाज हैपिली मौंचिंग अवे इस फूड लोमडी वर शात्रती है उसने सोचा कि जलो अपने फ्रेंड के साथ मतलब जो कैमल है जो उट है उसके साथ कुछ ट्रिक है उसके साथ खेलते है जो कैमल था वो अपना अपना फूड चबा रहाता जैकल बिगन तो टेंट हीम तो गो फोर शुगरकें ट्रीट इन फार्म फिल्ड अट फर्स दो कैमल हिजिटेट बट इट एंड अगरीड तो गो वित जैकल तो रेट शुगरकें फिल्ड तो जैकल ने शुगरकें ने क्या किया कि लोमडी ने बोला कि चलो वहाँ पर जो गन्य का जो फार्म है शुगरकें का वहाँ पर जाते है कुछ ट्रीट कर देता हूं में तुमें तो मेर साथ चलो तो कैमल ने सबसे पहले उसे ना कहा कि बोले कि मेने याओगा तो हिजिटेट कर दिया उसको तो ऐसे बातों बातों में कैमल भी अग्री हो गया कुछ कुछ इस बातों मेन्य उसने तो दुनो निकल गए शुगरकें के दिया निकल गए म face the jackal sat on the camel's bag and two friends across the river they ate their fill in the sugarcane field suddenly the jackal began to how sure said the camel you will wait the farmer but the jackal went on holding sure enough the farmer and his helpers came running to the field the naughty jackal slipped away but the poor camel could not do so the farmer beat him up and thrown him away who I heard he came along day camel kpk he crossed the river and when they crossed the river they reached the farm and after coming to the farm they could eat the sugarcane then what happened is the jackal started to hear a lot of sounds so camel told him that the farmer will listen to the farm so he heard it so it happened that the farmer was listening to his वह दोनों जो ही फार्मर्स उनके लग गए उन्हें पकडने के लिए अब आपको पेली बता दिया था कि जो लोमडी थी वह बहुत थी शातिर और क्लेवर थी उसने क्या कि वहां से निकल गई पर जो कैमल था वहां से बहुत पूर था वहां से भाग नहीं पाया तो जो फार जैसे कि मैं आपको बाता है कि लोमडी भाग गई थी तो लोमडी निक्या कि रिवर साइड को उसका इंतजार कर रहा था तो केमल जब वहाँ पर पोचा मार खाने के बाद तो लोमडी न उसे वोला कि भाई मुझे माप कर दे क्योंकि मुझे गंदी आदा थे कि जब मैं खाना खाता हूँ अचा खाना काता हूँ तो मुझे सिंगीन करने की आदा थे इसके कारण तुझे मार पड़ी होगी तो केमल दिदंट से अनीधिंग यह लिफ दिख दो जैकल सीट अनीज बैक अट रिवर निर द अमिड़ा वजिवर वाटर वाटर वीड़ी देर देर तो केमल बिगें तो पर दिख दो देप पर जाने के लिए जैकल वा आये थे मुझे पहलोर आर यू त्वर अर्यू यह ट तो लोमडी ने गामल के पिट पे बेटे थी तो भीच में हुआ है कि जो पानी के ले रहे थे वह बढ़ गई तो अब इसको लगा कि यह कैमल अपने को डूबाना चाहता है पानी में तो भी देखो को कैमल क्या बोला की जैसे लोमडी ने किया ता वैसे कैमल ने भी किया की कैमल बोला की नहीं भाई नहीं मुझे भी एक आदद है की जब में अच्छा खाना खाता हू तो मुझे पानी में डिप करनी के आदद थे I hope you don't mind the naughty jackal learned his lesson he never troubled the camel again जो शातिर लोमडी थी उसे एक लेसन मिल गया कि कभी भी में इस कैमल को इस उट को कभी भी परिशान नहीं करूंगी ट्रबल नहीं करूंगी इस लेसन ने हमें बहुत अच्छी सीख दी कि अगर आप दूसरों के लिए गड़ा खोथते हो तो सबसे पहले आप ही उस गड़े में गिरते हो मुझे लगता है आपको इस लेसन पसंद आया होगा तो अगर वीडियो पसंद आती है तो भाईयो लाइक शियर सब्सक्राइ जो करना है वो करो और हाँ यह लेसन अपने दोस्तों को भी शेयर करो क्योंकि उन्हें भी अच्छी से सीख मिल जाए इस लेसन से